नमस्कार, मैं गुंजन शर्मा और आप देख रहे हैं janbhawanatimes. पिछले महीने दक्षिणी दिल्ली पुलिस ने ऑनलाइन पेमेंट ऐप Paytm के फाउंडर और CEO विजय शेखर शर्मा को गिरफ्तार किया था। हालांकि बाद में उन्हें जमानत पर रिहा कर दिया गया। विजय शेखर को तेज रफ्तार और लापरवाही से गाड़ी चलाने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। ये घटना 22 फरवरी को हुई थी। डीसीपी के ड्राइवर दीपक कुमार ने इस मामले में एफआईआर भी दर्ज कराई थी। खबरों के मुताबिक Paytm के संस्थापक और CEO विजय शेखर शर्मा को 22 फरवरी महीने में अपनी कार को डीसीपी साउथ के वाहन में टक्कर मारने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था और बाद में उन्हें जमानत पर रिहा भी कर दिया गया था। दरअसल आरोप है कि विजय शेखर ने अपनी जैगुआर रेंज रोवर कार से मदर इंटरनेशनल स्कूल के सामने शर्मा ने दक्षिणी दिल्ली की डीसीपी बेनिता मेरी जैकर की कार को तेज रफ्तार से टक्कर मार दी थी। घटना के वक्त डीसीपी का ड्राइवर दीपक कुमार अरविंदो मार्ग पर पेट्रोल भरवाने गया था। टक्कर मारने के बाद विजय शेखर शर्मा अपनी कार से उतरकर भाग गए थे, लेकिन दीपक ने कार का नंबर नोट कर डीसीपी को घटना की जानकारी दी। इसके बाद डीसीपी के आदेश पर ड्राइवर दीपक ने मालवीय नगर थाने में आईपीसी दो सौ उनहत्तर के तहत केस दर्ज कराया था। घटना की जांच के दौरान कार का नंबर गुरुग्राम की एक कंपनी के नाम पर रजिस्टर निकला। कंपनी के लोगों ने बताया कि कार जी के दो में रहने वाले विजय शेखर शर्मा के पास है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए janbhawanatimes की ये खास रिपोर्ट।